हेलो एवरीवन, मैं सुप्रिया सोनालिका Political science के इस क्लास में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज का जो हमारा क्लास है वो यूजी सेमेस्टर वन के स्टूडेंट्स के लिए है और यूजी के कोर्स में पेपर टू जो है इंडियन पॉलिटिकल थॉट का जो पेपर है उसके अंतर्गत हम लोग एक महत्वपूर्ण भारतीय राजनीतिक चिंतन, चिंतक और विचारक की चर्चा करेंगे, जिन्होंने भारतीय राजनीति में तो भाग नहीं लिया, लेकिन उनके जो विचार थे उन्होंने भारत की युवाओं में एक ऐसा जोश भर दिया जिससे कि स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए वो आगे बढ़े और उस संघर्ष में आगे बढ़कर अपना योगदान दिया। और वे महत्वपूर्ण भारतीय राजनीतिक चिंतक और विचारक हैं Swami Vivekanand. Swami Vivekanand का बचपन का जो नाम था वो नरेंद्र दत्त था। उनका जन्म 12 जनवरी, जिनके नाम पर पूरे देश में युवा दिवस के रूप में हम जानते हैं, मनाते हैं, 1863 में को हुआ था। उन्होंने अपनी शिक्षा कलकत्ता विश्वविद्यालय से प्राप्त की थी और प्रारंभ से ही नरेंद्र दत्त जो थे आध्यात्मिक जिज्ञासा उनके अंतर अंतर थी और इसी जिज्ञासा से वह रामकृष्ण परमहंस के संपर्क में आए। इनकी माता चूँकि काफ़ी धार्मिक महिला थी तो उसके कारण भी इनको धर्म के प्रति जो रुचि थी वो आई थी और वह उनके और इनके जीवन में जो परिवर्तन आया ये परमहंस जो इनके गुरु थे उनके मिलने के बाद आया और काफ़ी दिनों तक स्वयं से संघर्ष करने के बाद जो है वो उनके शिष्य बने और उन्होंने संन्यास ग्रहण कर संन्यास ग्रहण किया और धार्मिक ग्रंथों विशद का विशद अध्ययन किया। कितने वर्षों तक वह पूरे देश का भ्रमण करते रहे, इनकी यहाँ की स्थितियों, परिस्थितियों को भ्रमण करके देखा, जाना, समझा। और सितंबर 1893 में जो उन्होंने शिकागो में जो धर्म सम्मेलन आयोजित हुआ उसमें हिस्सा लेने का उनको मौका मिला और उसके बाद हिंदू धर्म को, भारत की संस्कृति को इतने प्रभावशाली ढंग से श्रोताओं के सामने प्रस्तुत किया कि रातों रात जो है उनकी ख्याति संपूर्ण पाश्चात्य जगत में होने लगी। उस समय जो था, चूँकि इंडिया गुलाम था, यहाँ बहुत तरह की समस्याएं थीं, तो ब्रिटिश लोग जो थे या पश्चिमी देश के लोग थे उसको बहुत ही हीन दृष्टि से देखते थे, क्योंकि यहाँ की समाज में बहुत सारी बुराइयाँ थी। धर्म, जाति धर्म के नाम पर जो टकराव था और इस तरह से जो हमारी जो भारतीय संस्कृति थी, हमारी हिंदू जो संस्कृति थी, उस पर कितनी बार प्रहार किए जाते थे और उस हिंदुत्व जो धर्म था उसको पुनर्जीवित करने का काम जो है Swami Vivekanand ने किया और इन्हें मौका मिला धर्म सम्मेलन में भाग लेने का, जिसके कारण आज भी वो फेमस है उनका ये, जिसमें उन्होंने कहा था, मेरे प्यारो प्यारे भाई और बहनों, अमेरिका वासियों, तो उसमें की वजह से और उसमें जो अपने धर्म के प्रति जो विचार रखे उन्होंने, जो धर्म संसद में भाग लिया और हिंदू धर्म और भारत की संस्कृति को इतने प्रभावशाली ढंग से रखा कि उनकी जो लोगों का विचार था भारत की संस्कृति के बारे में, धर्म के बारे में, वह बदल गया। और अप्रैल 1897 तक वह पश्चिमी देशों में भ्रमण करते रहे और हिंदू धर्म, दर्शन और संस्कृत संस्कृति का प्रचार करते रहे। और जुलाई 1899 में उन्होंने दूसरी बार फिर भ्रमण किया विदेश विदेशों का और दिसंबर 1900 तक चलने वाली इस यात्रा में उन्होंने 1900 में पेरिस में आयोजित धर्म संसद में फिर भागीदारी ली और हिंदू धर्म के प्रचार एवं रक्षा के लिए Swami Vivekanand के प्रयास का मूल्यांकन रामधारी सिंह दिनकर ने किया है कि हिंदुत्व को जीतने के लिए अंग्रेजी भाषा, ईसाई धर्म और यूरोपीय बुद्धिवाद के पेट से जो तूफान उठा, वह विवेकानंद के हिमालय जैसे विशाल।
लौट गया। शिकागो सम्मेलन में उनके भाषण पर न्यूयॉर्क हेराल्ड की प्रतिक्रिया थी कि उनको सुनने के पश्चात हमें यह पता लगा कि विद्वान देश आरंभ से ही Swami Vivekanand ने अपने प्रयासों को संगठित रूप प्रदान किया और 1887 में उन्होंने वारानगर में रामकृष्ण मिशन की स्थापना की। उनका कहना था, उठो, जागो और भागते रहो तब तक जब तक कि लक्ष्य की प्राप्ति ना हो जाए। और 1899 में इस मठ मठ को बेलूर में स्थापित किया गया। अमेरिका में उनके द्वारा अनेक वेदांत सोसाइटी की स्थापना की गई और 1897 में भारत लौटकर आने के बाद उन्होंने पाँच मई को रामकृष्ण मिशन की स्थापना की और 4 जुलाई 1902 में इस महानुभूति का जो है निधन हो गया, मात्र 39 वर्ष की आयु में। लेकिन इस अल्प आयु में इसने जो कर डाला वह बड़े बड़े लोगों के लिए जो है असंभव है करना, इतनी कम उम्र में। Swami Vivekanand के विचार का जो आधार था, उसका आधार बिंदु जो था वो क्या था? धर्म था। धर्म को वह मानव जीवन का अभिन्न अंग मानते थे। उनके अनुसार मनुष्य के लिए धर्म को अपने से पृथक करना ठीक पृथक उस समय तक असंभव नहीं है, उस तब समय तक असंभव नहीं है जब तक कि वह अपने मस्तिष्क और शरीर को अपने आप से अलग ना कर दे। किंतु विवेकानंद ने कभी भी धर्म को परंपरागत अर्थ में नहीं लिया। धर्म क्या है, इस पर उनके विचार थे। धर्म ना पुस्तकों में है, ना बौद्धिक विकास में और ना तर्क में, तर्क विचार सिद्धांत में, ग्रंथ, धार्मिक कर्मकांड, यह धर्म के सहायक अंग हैं। धर्म क्या है? धर्म स्वयं आत्मज्ञान है, खुद को जानना।
वही धर्म है। विवेकानंद के विचारों का जो दार्शनिक आधार था वो क्या था? वेदांता। वह ब्रह्म, आत्मा, माया के सिद्धांत में विश्वास करते थे। उनके अनुसार अद्वैत दर्शन में संपूर्ण विश्व एक सत्ता है और उसी को ब्रह्म कहते हैं, और वही सत्ता जब विश्व के मूल में प्रकट होती है तो उसी को धर्म कहते हैं, इस उसी को ईश्वर कहते हैं। वही सत अर्थात शरीर के मूल में प्रकट होती है वही आत्माएं होती हैं। आत्मा में आस्था के कारण विवेकानंद ने प्रत्येक मानव में शरीर को प्रत्येक मानव शरीर में ईश्वर को देखा और इस प्रकार उनके लिए मानव की सेवा ईश्वर की सेवा का पर्याय बन गया। वह एक उदात्त मानवतावाद के अनुयायी बन गए और उन्होंने आह्वान किया कि निर्धन, नासमझ, अशिक्षित और असहाय को अपने अपना ईश्वर बनाओ, उनकी सेवा करो, सेवा ही महान धर्म है। विवेकानंद ने ऐसा कहा। Swami Vivekanand ने अपने राष्ट्रवाद, भारत भारतीत्व और भारतवासियों की एकता पर बहुत, क्योंकि उस समय काफ़ी धर्म समुदाय जातियों के नाम पर यह विभक्त था। उन्होंने देश को आह्वान किया कि इस बात पर गर्व करो कि तुम भारतीय हो और गर्व के साथ घोषणा करो कि मैं भारतीय हूँ और प्रत्येक भारतीय मेरा भाई है। उन्होंने प्रेरित किया कि मेरे बंधु बोलो और भारत की भूमि मेरा परम स्वर्ग है, भारत का कल्याण मेरा ही कल्याण है। और इस तरह से भारत की जो अनेकता थी उसको एकता में परिवर्तित किया। उस समय जो समाज हमारा विभिन्न भागों में विभाजित था उसको संगठित करने का प्रयास जो है वो विवेकानंद ने किया और उन्होंने धर्म के माध्यम से, गीता, वेद के माध्यम से जो हिंदू धर्म में आई हुई जो कुरीतियाँ थी उसको दूर करने का प्रयास किया और समाज को संगठित किया। भारत के इस कल्याण के लिए आवश्यक था कि भारतीय निर्भीक और शक्तिशाली बने।
विवेकानंद का सूत्र वाक्य था, शक्ति ही धर्म है। और इस अवधारणा को और अधिक स्पष्ट करते हुए उन्होंने कहा कि मेरे धर्म का सार शक्ति है। जो धर्म हृदय में शक्ति का संचार नहीं करती वह मेरी दृष्टि में धर्म नहीं, चाहे वह उपनिषद का धर्म हो, चाहे गीता का अथवा भगवत का। शक्ति का संचार, जो धर्म हृदय में शक्ति का संचार करती है वही जो है वो धर्म से बड़ी कोई भी वस्तु नहीं है और शक्ति से बढ़कर कुछ भी नहीं। इसलिए लोगों को संगठित करने की बात की, क्योंकि संगठित होकर ही हम अपनी समस्याओं से लड़ सकते थे, अंग्रेजों से लड़ सकते थे, सामाजिक बुराइयों से लड़ सकते थे। इस शक्ति का अर्जन व्यक्ति एवं राष्ट्र की स्वतंत्रता के लिए आवश्यक था। स्वतंत्रता के लक्ष्य पर विवेकानंद ने विशेष जोर दिया। उन्होंने स्वतंत्रता को आध्यात्मिकता प्रगति की एक मात्र शर्त माना। लंदन में एक व्याख्यान में उन्होंने कहा, यह विश्व क्या है, स्वतंत्रता में इसका उदय होता है और स्वतंत्रता पर ही वह अवलंबित होता है। अतः उनके अनुसार मनुष्यों को स्वयं शारीरिक, मानसिक और आध्यात्मिक स्वतंत्रता के लक्ष्य को प्राप्त करना चाहिए और अन्य की सहायता इस लक्ष्य को प्राप्त करने में करनी चाहिए। उन्होंने कहा कि जो सामाजिक नियम एवं स्वतंत्रता के विकास में बाधा डालते हैं वे हानिकारक हैं और उन्हें शीघ्र ही नष्ट कर देना चाहिए। स्वतंत्रता की इस उत्कृष्ट इच्छा की का स्वाभाविक परिणाम था दासता या परतंत्रता का विरोध। विवेकानंद ने दासता या परतंत्रता का विरोध किया और कहा कि दासता को एक अभिशाप और बंधन के रूप में लिया। उन्होंने जनता को आगाह किया कि गुलाम गुलाम ही होते हैं, भले ही उनके साथ कितना ही अच्छा व्यवहार क्यों ना हो। उनका कहना था कि सोने की जंजीरों जंजीरें भी उतनी ही मजबूती से बांधती हैं, अतः आवश्यकता है कि अपने को बंधन मुक्त करने की। विवेकानंद का यह संदेश जो आत्म की मुक्ति के संदर्भ में दिया गया था, राजनीतिक गुलामी की बेड़ियों को काटने के लिए प्रेरणा का स्रोत बन गया।
इन्होंने इसको धर्म के कंसेप्ट के उसमें कहा था कि जो अंधकार हमारे अंदर है उसको हम ज्ञान कैसे ज्ञानवान्वित करें और किस तरह से हम धर्म वेद के माध्यम से अपने अंदर की के अंधकार को मिटा सके। और व्यक्ति का सिर्फ किसी दूसरे के व्यक्ति के द्वारा गुलाम बनना ही ये नहीं है, व्यक्ति की मानसिकता जो गुलामी की है उसको किस तरह से व्यक्ति जो है उस उससे उन्मुक्ति पाए और उसके लिए धर्म किस तरह से उसके लिए सहायक हो सकता है, इन सब की चर्चा जो है वो उन्होंने की। विवेकानंद ने स्वतंत्रता पर इसलिए बल दिया क्योंकि वह मानते थे कि स्वतंत्र राष्ट्र ही विश्व में अपने लक्ष्य को प्राप्त कर सकता है। विवेकानंद के अनुसार इस विश्व में प्रत्येक राष्ट्र का एक निर्धारित मिशन है। विश्व इतिहास में उसकी यह भूमिका इसी से तय होती है कि उस राष्ट्र के जीवन का प्रधान तत्व क्या है। विवेकानंद के अनुसार जिस प्रकार संगीत में का एक प्रमुख स्वर होता है, उसी प्रकार हर राष्ट्र के जीवन में एक प्रधान तत्व होता है। अन्य शत अन्य सभी तत्व जो हैं उसी केंद्र में केंद्रित होते हैं। अपने देश के संबंध में उनकी मान्यता मान्यता थी कि भारत का धर्म, भारत का तत्व जो है वो धर्म है और समाज और समाज सुधार और अन्य सब कुछ गौण है। इस प्रकार विवेकानंद ने राष्ट्र की अवधारणा को अवधारणा एक धर्म राष्ट्र की अवधारणा थी, धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र की धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र की नहीं। उन्होंने भले ही धर्म को मानव धर्म के रूप में लिया हो तथा वेदांता को विश्व और विश्व धर्म की बुद्धि संगत व्याख्या माना हो। परवर्ती राजनीतिज्ञों ने विवेकानंद की इस दिशा का उपयोग भारत राष्ट्र के स्थान पर हिंदू राष्ट्र की अवधारणा की पुष्टि करने के लिए किया। Swami Vivekanand अपने समय के भारतीय समाज की दशा से व्यथित थे। देश की गरीबी उनकी वेदना थी, उनको वेदना पहुंचाती थी। गरीबों के प्रति उनकी सहानुभूति का अनुमान इसी से लगाया जा सकता है कि उन्होंने दरिद्र नारायण की जो अवधारणा है, दरिद्र नारायण की अवधारणा को लोकप्रिय बनाया। और इस संदर्भ में कहा जाता है कि जब वह छोटे थे, चूँकि एक अच्छे परिवार से थे, कायस्थ फैमिली में उनकी जन्म हुई थी, और उनके पिताजी अच्छे पोस्ट पर काम करते थे, काफ़ी समृद्ध थे। तो जब वह किसी भिखारी को देखते थे तो घर का जो भी कुछ होता था उसको उठाकर वह उसको दे देते थे। तो इसके लिए, तो उसके लिए जो है दूसरे का दुख, ये जो गरीबी जो था एक अभिशाप के रूप में थी, और इसलिए उसने इस अवधारणा जो विश्व में जो ईश्वर है वह ईश्वर सभी जातियों में, जातियों के दीन तथा दरिद्र लोगों में है, उनका मानना था। दरिद्र नारायण का जो कंसेप्ट दिया, दरिद्र को नारायण कहा, मतलब ईश्वर का रूप माना। उनकी, उन्होंने स्मरण कराया कि राष्ट्र झोपड़ियों में रहता है, जब तक उनका उद्धार नहीं होता तब तक हम महान भारत माता को कभी भी उद्धार नहीं हो सकता। और सामाजिक जीवन के क्षेत्र में Swami Vivekanand भारत के वर्ण व्यवस्था पर आधारित सामाजिक ढांचे के विरोधी नहीं थे, किंतु जाति प्रथा की बुराइयों का उन्होंने कभी भी समर्थन नहीं किया। वर्ण व्यवस्था को मानते थे, लेकिन जाति प्रथा के नाम पर जो बुराइयां थी उसको उन्होंने कभी भी एक्सेप्ट नहीं किया, समर्थन नहीं किया। वह चाहते थे कि जाति प्रथा को उदात्त बनाया जा बनाया जाए। उन्होंने ब्राह्मणों के अधिकारवाद तथा उस पर आधारित जातीय उत्पीड़न और सामाजिक भेदभाव की कटु आलोचना की। Swami Vivekanand का मूल्यांकन करते हुए सुभाष चंद्र बोस ने कहा था, जहाँ तक बंगाल का संबंध है, विवेकानंद को आधुनिक राष्ट्रीय आंदोलन का आध्यात्मिक पिता कहा जाता है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि Swami Vivekanand का जो की जो भूमिका थी एक समाज सुधार के रूप में, जो हिंदू धर्म था उसको पुनः जागृत करने के रूप में, क्योंकि हम ब्रिटिशों के गुलाम थे और सभी लोग जो हैं, पश्चिमी लोग जो है वो भारतीय सभ्यता और संस्कृति को हीन दृष्टि से देखते थे। और इसका कारण ये था कि हमारा आपस में लड़ना झगड़ना, हमारे यहाँ जो वर्ण वर्ण व्यवस्था के आधार पर जो अंतर किया जाता था, जो शोषण अत्याचार होता था, जो भेदभाव किया जाता था समाज में, महिलाओं की जो स्थिति थी, बच्चों की जो स्थिति थी, दलितों की जो स्थिति थी, उसके कारण से जो इसकी आलोचना की जाती थी भारतवर्ष की, या एक जो कंसेप्ट लोगों का बना हुआ था कि इस तरह का ये देश है, इसमें कोई संस्कृति नहीं है, कल्चर नहीं है, तो इसको पुनः स्थापित करने का, क्योंकि वेद ही उनके पूरे चिंतन का स्रोत थे।
और जीवन के बहुत ही कम स्टेज में जो है वो ज्ञान की खोज में काफ़ी दिनों तक भटकते रहे भटकते रहे, शिक्षा दीक्षा हासिल की। उसके बाद भटकने के बाद पूरे देश का भ्रमण किया, यहाँ की जो परिस्थितियाँ थी उसको उसको देखा, उसका अवलोकन किया, उसके कारणों को ढूंढा, कितने वर्ष तक तपस्या की हिमालय पर। और फिर जब उनके जीवन में एक बहुत ही इम्पोर्टेंट परिवर्तन आया, जब वो जब वो रामकृष्ण परमहंस से मिले। और चूँकि इनका झुकाव शुरू से ही आध्यात्म की तरफ ज़्यादा था, तो उनकी जो जब वो उनके शिष्य, एक प्रमुख शिष्य के रूप में रूप में वो काफ़ी उनकी मृत्यु के बाद एक प्रमुख जो उनके विचारों को आगे बढ़ाने वाले जो थे वो Swami Vivekanand ही थे। और इस तरह से जो राजनीतिक चिंतन है, भारतीय राजनीतिक चिंतन में स्वतंत्रता आंदोलन में तो उन्होंने कोई भाग नहीं लिया, लेकिन भारत के प्रमुख जो राजनीतिज्ञ हैं, चिंतक थे, उनमें उनका नाम लिया जाता है। उन्होंने जो राष्ट्रीयता का कंसेप्ट दिया, उन्होंने जो एकता के बारे में कहा, विश्व बंधुता के बारे में जो कंसेप्ट दिया, लोगों को संगठित करने के बारे में जो कहा, और यह सब जो था धर्म के माध्यम से, और इसके लिए उन्होंने कितने सारे संस्थाओं का, रामकृष्ण मिशन, उसके बाद मठ जो था उसका, ये सब, और अमेरिका में भी कितने सारे सोसाइटियों का की स्थापना की, और इसके माध्यम से लोगों में जागरूकता और चेतना का संचार किया। और इस तरह से भारतीय चिंतन में उनका एक महत्वपूर्ण योगदान था। भारत की सामाजिक स्थिति के बारे में या चाहे वो उसकी राजनीतिक स्थिति थी उस समय की, उन सबको सुदृढ़ बनाने के लिए जो विचार उन्होंने दिए वो बहुत ही महत्वपूर्ण थे। और उनके जो दर्शन, दार्शनिक जो आधार था वो वेद था। वेद के अनुसार वर्ण व्यवस्था को तो वह स्वीकार करते थे, लेकिन उसमें वर्ण व्यवस्था के आधार पे जो उसमें अंतर दिया जाता था, इस चीज़ को उन्होंने कभी नहीं माना।
धर्म उनके राजनीतिक चिंतन का काफ़ी स्रोत था और हिंदू धर्म को पुनर्जीवित करने का, हिंदू भारतीय संस्कृति और कल्चर को फिर से डेवलप करने का एक महत्वपूर्ण जो काम जो है Swami Vivekanand ने किया है। तो ये कुछ संक्षिप्त में उनके बारे में जानकारी थी। आप आई होप आपको समझ में आया हो। आज का जो हमारा क्लास है यही समाप्त होता है। अगले क्लास में हम नए टॉपिक के साथ फिर मिलेंगे। तब तक के लिए घर में रहें, सुरक्षित रहें, पढ़ते रहें। Thank you all of you.